डिप्टी सेम केश्व प्रसाद मौर्या ने एक बार फर्स से कॉंग्रस मासचेव प्रयांका गांधी पर बड़ा हमला बोला है उन्होंने कहा है कि प्रयांका गांधी हमेशा नौतंकी ही करती हैं उन्हें अगर पीड़ा होती तो वो राजिस्थान की कोटा जाती केश्व प्रसाद मौर्या ने कहा है कि कॉंग्रस का चरत रही ऐसा है कि जहां पर बच्चे मर रहे हैं उन परिवारों के आसु पोचने के बज़ाए दंगा, बलवा और सरकारी संपते को नुकसान पहुचाने बालों की प्रती प्र्यांका गांधी का प्रेम उमड रहा है केश्व प्रसाद मौर्य संगम में मागनेली का निरक्षून करने पहुचे थे और इसी दुरान उन्होंने इबात गही प्रसाद में आया हूं कि यह सच है कि प्यांका जी नौटनकी ही करती है दर्द अगर उनको होता तो केवल जो अरयक्ता किये हैं जो तोड़ फोड़ किये हैं जो आगजनी किये हैं उनके परिवारों के प्रती ही दर्द नहीं होना चाहिए कांग्रेस के नेतेत्वाली अगर सरकार राजस्थान में है सबसे अधिक बच्चे वहां पर किस्ता सुवधा के अभाव में मर गए हैं तो सबसे अधिक पीड़ा उनकी है उनकी आसु पोचना चाहिए